Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम HPSSC के advertisement, syllabus, waiting panel, result के कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिनके ऊपर मैं बात करना चाहता हूं। हो सकता है आप भी इनसे एग्री हो और आपके मन में भी ये थॉट आए हों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Advertisement के ऊपर बात करना चाहते हैं। तो इस साल से ये रूल बन चुका है कि HPSSC अब मतलब ज़्यादा पोस्ट कोड के लिए, ज़्यादा वैकेंसीज़ के लिए वेट नहीं करेगा। उनके पास 10 से 15 पोस्ट कोड भी पहुंचते हैं तो वो Advertisement निकाल सकते हैं, वो फ्री हैं Advertisement निकालने के लिए। लेकिन इसके बावजूद भी जो आपने अभी Advertisement देखी, इसमें से बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज़ हैं जो कि जून मिड से पहले जो था वो इनके पास पहुंच चुकी थी, लेकिन इन्होंने उनको नहीं निकाला और वेट किया बाकी वैकेंसीज़ का, क्योंकि इनको इलेक्शन से पहले एक ही Advertisement निकालनी थी और अखबारों में जो न्यूज़ आती रहती है फिर निकाली गई सैकड़ों वैकेंसीज, तो वो न्यूज़ नहीं छप पाती और यहाँ पे आपको सिक्स्थ Advertisement भी देखने को मिल जाती, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। तो मेरा मतलब यही पर्सनल थॉट है कि अगर मतलब आपको रूल के हिसाब से फ्री कर दिया तो आपको इतना वेट नहीं करना चाहिए था। जो आपकी Advertisement है फिफ्थ है इस साल की, तो सिक्स्थ Advertisement हमें देखने को मिल गई होती। इसके बाद हम Syllabus के ऊपर भी बात करना चाहते हैं, मतलब कितने टाइम से HPSSC एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहा है, लेकिन कुछ ऐसे मतलब क्लर्क वगैरह आप छोड़ दो, स्टोर कीपर हो गया, लेकिन मतलब आपको एक स्पेसिफिक Syllabus बनाना चाहिए। मतलब अगर आप किसी सब्जेक्ट की अगर हम बात करें, जैसे फार्मासिस्ट की हम बात कर लें, स्टाफ नर्स की हम बात कर लें, जेई सिविल की हम बात करें, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, अगर आप सब्जेक्ट के डेफिनेट टॉपिक नहीं बता सकते हो, लेकिन आप सब्जेक्ट तो मेंशन कर सकते हो कि हम इस इस सब्जेक्ट से डालेंगे। आपने मतलब नॉर्मली डाल दिया होता है कि इस जो है वो ब्रांच मान के चलो स्ट्रीम के ऑल सब्जेक्ट, ऑल सब्जेक्ट में बहुत सारे ऐसे ऑप्शनल सब्जेक्ट भी होते हैं। मतलब मुझे लगता है कि अब हम उस टाइम तक आ चुके हैं जब अब हमें जो है वो सब्जेक्ट मेंशन अगर आपने करे होंगे तो ज़्यादा मतलब अच्छे तरीके से, क्योंकि आपने बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम देखे होंगे, जैसे हम जेई सिविल में भी बात कर लें, अभी रिसेंट आपने 970 पोस्ट कोड का एग्ज़ाम देखा तो उसमें ब्रिज इंजीनियरिंग के बहुत सारे क्वेश्चन हमें देखने को मिले, जो कि इससे पहले इतने सारे एग्ज़ाम हुए 2013 से उठा लो आप, आपको उस सब्जेक्ट के क्वेश्चन जो है वो देखने को नहीं मिले होंगे। और जितनी भी आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की जो बुक्स रहती हैं उसमें जो सब्जेक्ट रहते हैं तो वहाँ भी उसके एमसीक्यू आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो Syllabus मतलब एक डेफिनेट Syllabus हो सकता है, अगर आप टॉपिक नहीं बता सकते तो आप सब्जेक्ट मेंशन कर सकते हो, इसी सब्जेक्ट से आ सकते हैं क्वेश्चन। और टेंटेटिव मार्क्स भी बता सकते हो आपकी इतने इतने मार्क्स का इस सब्जेक्ट से आ सकता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि किसी चार पांच पोस्ट कोड में वो बीस बीस क्वेश्चन उस सब्जेक्ट से आते हैं और किसी में आपको दो भी उस क्वेश्चन उस सब्जेक्ट के देखने को नहीं मिलते हैं। इसके बाद हम Result के ऊपर बात करें तो Result में इतना टाइम लगा लिया जाता है, कुछ पोस्ट कोड का तो एक एक साल वेट करना पड़ता है, डेढ़ डेढ़ साल, दो दो साल। और जबकि ऐसा नहीं है उन पर कोई कोर्ट केसेस भी नहीं होते, उसके बावजूद भी बहुत ज़्यादा टाइम लगाया जाता है। तो अब तो इवैल्यूएशन भी ख़त्म है, तो जैसे ही एग्ज़ाम होता है तो एक महीने या ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने के अंदर अंदर जो है फाइनल Result इनको अब देना चाहिए। इतना भी इनके पास वर्कलोड अब नहीं है। उसके बाद Waiting Panel की हम बात करें तो Waiting Panel इनके बहुत टाइम तक एक्टिव नहीं होते। जो कई बार तो कैंडिडेट को जो होते हैं, जो Waiting Panel में जो फर्स्ट सेकंड नंबर पे होते हैं, उनको बताना पड़ता है कि वो डिपार्टमेंट से पता कर लेते हैं कि कितने लोगों ने ज्वाइन किया और कितने लोगों ने नहीं किया हुआ। तो उनको इनको बताना पड़ता है HPSSC को कि आप Waiting Panel को एक्टिव करिए। उसके बाद जब Waiting Panel एक्टिव होता है तो उसमें जो कैंडिडेट सेलेक्ट होते हैं तो उसमें भी आप जैसे किसी ने फॉर्म भरा होता है तो उसमें उन्होंने फ़ोन नंबर डाला होता है, तो उनसे कांटेक्ट भी अगर चाहे सिलेक्शन कमीशन तो कर सकता है कि आप अभी तक मतलब आप किसी, आपका कोई और टेस्ट क्लियर तो नहीं हो गया, क्योंकि जिनका Waiting Panel में नाम आता है उनको भी एक मंथ दिया जाता है। फिर उसके बाद अगर वो ज्वाइन नहीं करते तो फिर से नेक्स्ट Waiting Panel में ये एक महीना लगा लेते हैं, फिर उसके बाद Waiting Panel बनाते हैं, फिर उसके आगे एक महीना और लगता है जो लोग और ज्वाइन करेंगे। तो काफ़ी बहुत लंबी स्लो प्रोसेस है। और कुछ पोस्ट कोड मैं ऐसे देख रहा हूँ जैसे कि मेल हेल्थ वर्कर का है, शायद सिक्स फिफ्टी वन है उसका या सिक्स फिफ्टी पोस्ट कोड है, तो तीन तीन साल हो गए उनके एग्ज़ाम को या चार चार साल, तो अभी तक उनके Waiting Panel एक्टिव हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। बाकी आप ट्रांसपेरेंसी के साथ बताइए कि आपका Waiting Panel कब तक एक्टिव रहता है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि बहुत सारे लोगों को नॉलेज है कि Waiting Panel, इवन मुझे भी नहीं पता है कि कोई किसी भी पोस्ट कोड का Waiting Panel कितने टाइम तक एक्टिव रहता है। तो उसके ऊपर भी ये Advertisement में ट्रांसपेरेंसी दिखा सकते हैं। ये कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो मुझे लगा कि आपको बताने चाहिए या आपके मन में भी ये हो सकते हैं। बाकी इसके अलावा कोई ऐसा पॉइंट बचता है जो कि होना चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।